हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है what fraction of a clockwise revolution does the hour hand of a clock turn through when it goes from. भाई पहले क्वेश्चन समझो, what fraction of the clockwise revolution, भाई क्या फ्रैक्शन बनेगा अगर हमारी घड़ी की सुई क्लॉकवाइज रिवोल्यूशन करती घूमती है, क्लॉकवाइज में जैसे घड़ी की सुई घूमती है। Does the four hand of a clock, मतलब घंटे की जो सुई होगी अगर वो क्लॉकवाइज घूमती है, turn through when it goes three to nine. आपको समझो, ये हमारी, हम घड़ी की सुई ले रहे तो थ्री से, ये थ्री से जाएगी, अगर ये थ्री है यहाँ से घूमते घूमते कहाँ जा रही है भाई, ये नाइन तक जाती, ठीक है, यहाँ से घूमते घूमते ये कहाँ जा रही, नाइन तक जाएगी। अब मुझे देखना भाई, यहाँ से घूमते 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 ये नाइन से ऐसे घूमेगी भाई, यहाँ तक जाएगी नाइन तक। अब ये कह रहा है क्या फ्रैक्शन बनेगा भाई, फ्रैक्शन कितने का बनेगा, फ्रैक्शन आप जानते होगे, जिसको हम one upon two, three upon five, ऊपर वाला क्या होता है न्यूमरेटर होता है और नीचे वाला डिनोमिनेटर। इसका मतलब ये भी होता है जैसे फ्रैक्शन कि टोटल नीचे होता है, टोटल कितने होता है नीचे, जैसे फाइव में से आपके फोर मार्क्स हैं तो ये फ्रैक्शन है ना फोर अपॉन फाइव, तो फोर आउट ऑफ फाइव में से फाइव में से फोर। तो अब हमें टोटल फ्रैक्शन में हमेशा टोटल नीचे होता है। तो सबसे पहले आपको समझना कि पूरा जो गोला है ना वो कितने एंगल का है, हमें एंगल्स में लेना है क्योंकि एंगल्स में आप देखो एक से लेके बारह, एक वन से लेके ट्वेल्व तक इसमें गिनती है। पूरा जो हमें जो गोला होता है इतना समझ लो आप, ये हमारा होता है थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री का होता है भाई। जो एक जहाँ पे आपको एक गोला दे रखा होगा, ये समझ लेना सीधे सीधे ये थ्री हंड्रेड सिक्सटी एंगल का, अगर एंगल में दे रखा हो क्या है थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री है। ओके, अब ये कैसा पता लगता है कि ये थ्री हंड्रेड, देखो एक सीधी लाइन हमारी क्या होता है, ये स्ट्रेट लाइन है, कितनी की होती है वन एट्टी की होती है। तो इसमें क्या होता है, अगर मैं ऐसा खींच दूँ तो ये नाइन्टी यहाँ बनता है, नाइन्टी यहाँ बनता है, नाइन्टी यहाँ बनता है, नाइन्टी यहाँ बनता है, चार नाइन्टी क्या होता है थ्री हंड्रेड सिक्सटी होते हैं भाई ये बन रहा। अब हमें पता लग गया भाई टोटल तो हमारे कितना है थ्री हंड्रेड सिक्सटी है। ओके, और ये थ्री से जा रही नाइन तक। एक आप चीज़ सीधे भी ले सकते हैं भाई, ये एक स्ट्रेट लाइन आ रही हो, स्ट्रेट लाइन हमेशा कितनी होती है नाइन्टी की होती, लेकिन अगर स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन नहीं होती तो कैसा पता लगेगा। तो इसके लिए पता लगाने के लिए हम क्या करते हैं, देखो वन से कितने हैं हमारे पास नंबर्स ट्वेल्व है ना अंदर, तो भाई टोटल तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री है। अगर इसको हम ट्वेल्व से क्या कर दें, डिवाइड कर दें, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स और ये जीरो, इससे क्या मतलब हुआ भाई ट्वेल्व ना, ये नंबर ट्वेल्व है ना, इसका ये मतलब है कि एक नंबर से दूसरे नंबर के बीच का जो एंगल बन रहा है वो थर्टी डिग्री का बन रहा है भाई। एक से लेके एक से लेके दो दो से लेके तीन तीन से लेके चार, ये जो एंगल बन रहे प्रत्येक में थर्टी थर्टी डिग्री के बन रहे। तो अब इससे भी हम पता लगा भाई थ्री से फोर तक जब गया तो कितने का एंगल बना? थर्टी का एंगल बना। फोर से मैं फाइव गया तो हमारा थर्टी का एंगल एक और बन गया। फाइव से सिक्स गया तो थर्टी का एंगल एक और बन गया। सिक्स से सेवन गया तो थर्टी का डिग्री का एंगल बन गया। सेवन से एट गया तो थर्टी डिग्री का एंगल बन गया। और एट से नाइन गया तो ये थर्टी डिग्री का एंगल बन गया। अब कितनी बार थर्टी बन रहा? One two three four five six बार। सिक्स टाइम बनना ना तो सिक्स इंटू थर्टी कितना होता? वन हंड्रेड एट्टी होता। सिक्स थ्री जा एट्टीन और ये ज़ीरो। भाई एक सीधी लाइन भी हमारे कितनी की होती? वन एट्टी डिग्री की होती। यहाँ तो पता लग रहा है वन एट्टी की तो हम ऊपर लिख देंगे वन एट्टी। इसका मतलब क्या होता? है थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्सटी में वन एट्टी आए मतलब one eighty out of three hundred sixty. तो ये तो भाई ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा तो हमारा क्या बचता है? एट्टीन अपॉन थर्टी सिक्स। भाई एट्टीन वन जा एट्टीन एट्टीन टू जा थर्टी सिक्स, एट्टीन के टेबल में आ रहा था तो हमारा फ्रैक्शन बना वन अपॉन टू। तो ये हमारा फ्रैक्शन क्या बन गया? वन अपॉन टू हाफ़। भाई थ्री हंड्रेड सिक्सटी का हाफ़ क्या होता? वन एट्टी होता। ओके, अब फोर टू सेवन जा रहे भाई, अब फोर ढूंढो, फोर कहाँ हमारा? ये है भाई ये, और कहाँ जा रहे? सेवन तक जा रहे। ये एंगल कितने का हुआ भाई? भाई एक ही आ रहा थर्टी, जब फोर से फाइव गए, फाइव से सिक्स गए तो थर्टी, और सिक्स से सेवन गए तो थर्टी। भाई कंप्लीट तो हमें मालूम है थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री का है, लेकिन उसमें हम घूमे कितना? थर्टी सिक्सटी नाइन्टी डिग्री घूमे। भाई ये एंगल तो नाइन्टी का है ना, तो जीरो से जीरो कट गए, क्या बच रहा? Nine upon thirty six. Nine one जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स। हमारा जो फ्रैक्शन बनेगा वन अपॉन फोर का बनेगा। ओके, ऐसे देखो भाई next three six two nine, sorry six two nine, six हमारा ये है और नाइन हमारा कहाँ है? ये है भाई यहाँ ये वाला। भाई हमें टोटल तो पता है ना थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री का है, पूरा गोला है, तो वन टू थ्री वन थ्री मतलब नाइन्टी बन रहा, जीरो से zero, okay nine upon thirty six, nine one जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, कितने का एंगल बनेगा, कितने का फ्रैक्शन बनेगा? वन अपॉन फोर का बनेगा भाई, वन अपॉन फोर का बनेगा। ओके, ट्वेल्व से नाइन जा रहे भाई, ट्वेल्व कहाँ हमारा? ये है ट्वेल्व, और कहाँ जा रहे? नाइन। ये पूरा भाई कवर करना है ये, तो देखो वन थर्टी डिग्री यहाँ, टू थर्टी डिग्री यहाँ, थर्टी डिग्री यहाँ, थर्टी डिग्री यहाँ, थर्टी यहाँ, थर्टी यहाँ, थर्टी यहाँ, थर्टी डिग्री यहाँ बन रहा और थर्टी डिग्री यहाँ बन रहा। कितने बार थर्टी बन रहा? One two three four five six seven eight nine time, nine into thirty, nine three जा ट्वेंटी सेवन और ये जीरो। तो भाई थ्री हंड्रेड सिक्सटी टोटल है, उसमें से टू हंड्रेड सेवेंटी, भाई जीरो से जीरो कट गया।
Twenty seven upon thirty six किसके टेबल में आता भाई? नाइन के टेबल में आता, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो थ्री अपॉन फोर हमारा क्या फ्रैक्शन में आ रहा। ओके।